Hello friends, welcome to my channel Life Talks by Lav. आज मैं इस वीडियो में एक ऐसे ट्रक की बात करने जा रहा हूं जिसका इतिहास 40 ईयर्स से भी ज़्यादा पुराना है। आज भी आपको ये बसेज और ये ट्रक्स रोड पर देखने को मिल जाएंगे। आज मैं आपसे स्वराज माजदा के आइकॉनिक डिजाइन वाले ट्रक की बात करने जा रहा हूं जिसने एटीज़ के मिड में कॉमर्शियल व्हीकल मार्केट में क्रांति ला दी थी। वीडियो में जो ट्रक दिख रहा है ये है स्वराज माजदा का iconic T three five double zero truck. Video में आगे बढ़ने से पहले चलिए एक नजर डालते हैं स्वराज माजदा कंपनी की हिस्ट्री पर। साल था 1983 का जब चंडीगढ़ में स्वराज व्हीकल्स लिमिटेड कंपनी का उदय हुआ। एक साल बाद माजदा मोटर कॉरपोरेशन और सुमिटोमो कॉरपोरेशन के साथ ज्वाइंट वेंचर एस्टेब्लिश हुआ और स्वराज व्हीकल्स लिमिटेड का नाम पड़ा स्वराज माजदा लिमिटेड। आपको बता दें, माजदा एक जापानीज ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर है और सुमिटोमो एक जापानीज जनरल ट्रेडिंग कंपनी है। ईयर 1986 में स्वराज माजदा लिमिटेड ने Mazda T series Titan trucks को इंडिया में लॉन्च किया था। देखते ही देखते ये ट्रक्स कॉमर्शियल मार्केट में एस्टेब्लिश होते चले गए। ईयर 1987 में स्वराज माजदा लिमिटेड ने अपनी बसेस को भी लॉन्च किया था। स्वराज माजदा के बसेस और ट्रक्स के फ्रंट डिजाइन की बात की जाए तो उस समय के स्वराज माजदा ट्रक्स और बसेस फोर हेडलैम्प्स के साथ आते थे और दिखने में बिल्कुल माजदा टाइटन की तरह ही थे। आज भी S M L Isuzu limited इन डिजाइन्स के बसेस और ट्रक्स का प्रोडक्शन करती है। ईयर 1992 में स्वराज माजदा लिमिटेड ने T two five double zero truck को फोर व्हील ड्राइव वेरिएंट में आर्मी के लिए भी बनाना स्टार्ट किया था। उस समय Swaraj Mazda T three five double zero ambulance, T three five double zero executive bus और T three five double zero trucks main production में थे। इसके बाद स्वराज माजदा लिमिटेड ने स्वराज माजदा डबल कैब और सुपर ट्रक को भी लॉन्च किया था। Swaraj Mazda T three five double zero और स्वराज माजदा सुपर ट्रक के सक्सेस के बाद स्वराज माजदा ने अपने ट्रक्स को नए नाम के साथ लॉन्च किया था। स्वराज माजदा ने इसके बाद Swaraj Mazda Sartaj, Swaraj Mazda Samrat और Swaraj Mazda Samrat turbo trucks को लॉन्च किया था। डिजाइन वाइज ये सारे ट्रक्स एक जैसे दिखते थे। पेलोड कैपेसिटी के अकॉर्डिंग इसके स्पेसिफिकेशंस में चेंजेस थे। ईयर 2009 में सुमिटोमो ने पंजाब ट्रैक्टर्स के शेयर्स को लेकर स्वराज माजदा लिमिटेड के ऑपरेटिंग राइट्स अपने अंडरटेकिंग में कर लिए थे और इन बसेस को आइसुजू इंजन्स के साथ लॉन्च करना स्टार्ट कर दिया था। इसी बीच ईयर 2009 में पंजाब ट्रैक्टर्स डिवीजन की ट्रैक्टर डिवीजन स्वराज को महिंद्रा ने एक्वायर कर लिया और स्वराज ब्रांड को अपने अंडर में ले लिया। हालांकि स्वराज नाम को लेकर काफी ज्यादा डिस्प्यूट चला महिंद्रा और स्वराज माजदा के बीच में, लेकिन ईयर 2011 में ये डिस्प्यूट खत्म हुआ और स्वराज नाम के राइट्स महिंद्रा के फेवर में चले गए और सुमिटोमो ने स्वराज माजदा का नाम बदलकर S M L Isuzu limited कर दिया। इसी ईयर महिंद्रा ने स्वराज माजदा के 14% स्टेक को सुमिटोमो को हैंडओवर कर दिया और पंजाब ट्रैक्टर्स लिमिटेड की ट्रैक्टर डिवीजन को अपने कंट्रोल में ले लिया और अपने में मर्ज कर लिया। और Mahindra and Mahindra tractor division आज भी स्वराज ब्रांड के ट्रैक्टर्स का प्रोडक्शन करती है। अब आपको क्लियर हो गया होगा कि स्वराज माजदा लिमिटेड की बसेज और ट्रक्स पर एस एम एल आईसुजू की ब्रांडिंग क्यों आती है।
आज भी SML Isuzu अपने पुराने डिज़ाइन वाले T three five double zero trucks और बसेस का प्रोडक्शन करती है। अंतर बस इतना है कि इसमें स्वराज माजदा की जगह SML Isuzu लिखा आने लगा है। अभी के टी सीरीज के बसेस और ट्रक्स आइसुजू इंजन्स के साथ आते हैं। करंट में SML Isuzu के ऑपरेटिंग राइट्स सुमिटोमो के पास है और टेक्निकल राइट्स माजदा आइसुजू के पास है। आशा करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी ही इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट करते रहें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।